अब सब लोगों को मेरा नमश्कार आज सुप्रीम कोट का जो ओडर आया है ये कई माइनों में बहुत ही एतिहासिक ओडर है दिल्ली के लोगों की बहुत बड़ी जीत है दिल्ली के लोगों के साथ जो भी तक अन्याए होता आया उनके साथ माननिय सुप्रीम कोट ने न्याए किया है आज से आठ साल पहले 23 मई 2015 को हमारी 14 फरवरी 2015 को सरकार बनी थी फरवरी मार्च अप्रेल मई तीन महीने के अंदर सरकार बनने के तीन महीने के अंदर ही जैसी हमारी सरकार बनी 66 सीट आई तीन महीने के अंदर ही प्रधानमंत्री जी ने कादेश पारित करवाया केंदर सरकार से कि दिल्ली के सर्विसेज के मामले आप दिल्ली की मुख्यमंत्री के पास नहीं रहेंगे वो LG के पास रहेंगे या केंदर सरकार के पास रहेंगे इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि दिल्ली सरकार में काम करने वाले जितने भी ऑफिसर हैं चितने भी करमचारी हैं उपर से लेके नीचे तक आए सफसर से क्लास A से लेके क्लास FOUR करमचारी तक, चपरासी तक. सारे करमचारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग उनकी डिसिप्लिरी पोसीडिंग्स नई अपॉइंटमेंट पोस्ट क्रियेट करना पोस्ट अबॉलिश करना पक्के करना यह सारा जो है यह अब दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास नहीं होगा यानि की अगर मैं मुख्य मंत्रीयों मेरे सामने कोई करमचारी रिश्वत ले रहा है मैं उसे suspend भी नहीं कर सकता मैं उसकी ट्रांसफर नहीं कर सकता Education Secretary कौन होगा यह हम नहीं तै कर सकते Health Secretary कौन होगा यह हम नहीं तै कर सकते ये आदेश प्रधानमंत्री जी ने 23 मई 2015 को पारिद किया आठ सालोग को इस्तेमाल करके दिल्ली के कामों को जान बूज के रोका गया हम दिल्ली में स्कूल अच्छे करना चाते थे तो वो जान बूज के ऐसा एजूकेशन सेक्रेटरी बिठाएंगे जो की काम ना करे हम अगर महला क्लिनिक बनाना चाते हैं तो जान बूज के ऐसा हेल्थ सेक्रेटरी बनाया जाएगा जो की काम ना करे जानबुज के ऐसा फणैन्स सेक्रेटरी बिठाया जाएगा जो हर चीज के अंदर अडंगाड आए तो इसको इस्तिमाल करके दिल्ली के हर काम को रोका गया एक तरह से मेरे दोनों हाथ बांध दिये गए पीछे और मुझे नदी में फैंक दिया गया कि अब तैरो ये तो उपर वाले का शुकर है कि दोनों हाथ बंदे हुए होने के बावजूद भी हम किसी तरह से तैरते रहे और उपर वाला हमारा साथ देता रहा है इन सारी कठिनाईयों के बावजूद दिल्ली के अंदर हम लोगों ने इतना शांदार काम किया पिछले आठ साल के अंदर तो आप सोच सकते हैं कि अगर हमें हमारे पास पूरी पावर होती तो हम कितना ज़ादा काम कर सकते थे आज हम सुप्रीम कोट के जस्टिस चंडरिचूड के जो और चारों जजजेस हैं उस बेंच में समविधान पीठ में उन सब के तहे दिल से शुक्रियादा करते हैं कि उन्होंने हमारे साथ नयाय किया मैं दिल्ली की जनता को केवल बधाई देना चाहता हूँ और उनका शुक्रिया करना चाहता हूँ कि जो इतना लंबा संघर्ष था उस संघर्ष में दिल्ली की जनता ने मेरा साथ दिया दिल्ली की जनता के साथ के बिना मैं कुछ नहीं कर सकता था आज जो ये इतनी बड़ी जीत हुई है ये उन्हीं के आशिरवाद दिल्ली की जन्ता के आशिरवाद उनके साथ का उनके सहयोग का नतीजा है कदम कदम पर उन्होंने मेरा साथ दिया दिल्ली की जन्ता ने अब हमें एक बहुत बड़ा मौका मिला है दिल्ली का काम जो है अब ये दस गुना स्पीड से होगा आज की आदेश के बाद बहुत बड़े-बड़े काम होंगे अब दिल्ली के अंदर जो सोच भी नहीं सकते सबसे important है हमें एक ऐसा प्रशासन देना है दिल्ली के लोगों को जो की responsive हो जो की जनता की जरूरतों के प्रती sympathetic हो compassionate हो तो अगले कुछ दिनों के अंदर आप देखेंगे बहुत बड़ा प्रशासनिक फेर बदल होगा कई सारे officers को करमचारियों को transfer किया जाएगा इस आधार प कुछ ऐसे officers हैं कुछ ऐसे करमचारिय हैं जिन्नों ने पिछले कुछ महीनों में एक डेड़ साल में दिल्ली की जनता के काम रोके कुछ ऐसे आफिसर्ज हैं जिन्नों ने डिल्ली में महला क्लिनिक में दवाईयां बंद करा दी अस्पतालों के अंदर दवाईयां बंद करा दी जल बोर्ड की पेमेंट रोके कईजे के पानी बंद करा दिया ऐसे करमचारियों को आफिसर्ज को चिन्नित करके उनको अपने कर्मों का फल तो भुगतना पड़ेगा लेकिन बहुत सारे ऐसे करमचारी और आफिसेज हैं जो बहुत घुटन महसूस कर रहे थे इमानदार लोग हैं काम करना चाहते हैं उन सारे करमचारियों को उन सारे आफिसेज को मौका मिलेगा काम करने का उन सब को जो डेड़ वुड है जो करप्ट हैं जो इनेफिशेंट हैं उनको अच्छी पोस्टों से हटा के साइड किया जाएगा और जो अच्छे हैं एफिशेंट हैं इमानदार हैं रेस्पॉंसिव हैं कमपैशनेट हैं उन लोगों को उन सारे अधिकारियों को और करमचारियों को मौका दिया जाएगा कि वो दिल्ली की जनता की सेवा कर सकें सारे प्रशासनिक सिस्टम को भी दुरुस्त किया जाएगा ये सारा सिस्टम भी सड़ा गड़ा सिस्टम है ऐसा सिस्टम बनाया जाएगा जो जनता के प्रती जवाब दे हो और जनता के लिए responsive हो जनता की जरूरतों के प्रती responsive हो तो विवस्था के अंदर जितनी कमिया हैं इन सारी कमियों को दूर किया जाएगा तो पूरे सिस्टम को और ओफिसर्ज को और करमचारियों को जनता के प्रती जवाब दे बनाये जाएगा और जनता के लिए रेस्पॉंसिव बनाये जाएगा एक lean and thin government तयार की जाएगी lean, thin, responsive, compassionate and accountable government ये हम चाते हैं दिल्ली, जैसे दिल्ली ने पूरे देश को शिक्षा का model दिया, health का model दिया अब एक ऐसे governance का, administration का model हम जनता के सामने रखेंगे, पूरे देश के सामने रखेंगे मैं देखता हूं कि कई ऐसी posts हैं, जिनकी जरूरत नहीं है उन में कोई भी करमचारी या धिकारी बैठके जनता की चार अड़चने ही लगाता है अगर वो ना रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तो ऐसी posts को चिन्नित करके, या तो उन्हें खाली छोड़ा जाएगा, या उन्हें अबॉलिश कर दिया जाएगा जहां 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 ज़्यादा पोस्ट की ज़रूरत है वहां ज़्यादा पोस्ट क्रियेट की जाएंगी जहाँ जहाँ लोगों को जूरूरत है वहाँ ज्यादा पोस जैसे अब इतने महला क्लेनिक बना रहे हैं तो जब डॉक्टर्स की जूरूरत है पेरामेडिक से वहाँ और क्रियेट किये जाएंगे तो अभी तक हम लोगों ने स्कूल अस्पताल में एक मॉडल दिया अब पंजाब के अंदर हम एक अच्छे law and order कानून व्यवस्था लागू कर रहे हैं उसे तरह से दिल्ली अब कुशल प्रशासन का एक मॉडल पूरे देश के सामने देगा मैं एक बड़ फिर से दिल्ली की जनता का बहुत बहुत आभार विक्त करना चाहता हूं जिन्होंने पूरे संघर्ष में हम लोगों का साथ दिया हैं जी बिल्कुल होगे सर्विसस आने के बाद हम नई पोस्ट क्रियेट कर सकते हैं गुरानी पोस्ट से बॉलिश कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं अभी चुनी हुई सरकार के पास नहीं है लेकिन विजलेंस अब आ गया है तो जो लोग अगर गलत काम करेंगे भृष्टाचार करेंगे कानून के इसाफ से काम नहीं करेंगे उनके उपर विजलेंस के कारवाई सब्सक्राइब करेंगे उसमें क्या बादचीफ होने की सम्हावना क्या अब उन्से आशिरवाद लेने जा रहा हूं जिम्मेदारी तो पहले भी थी वो जिम्मेदारी विदाउट पावर थी अब जिम्मेदारी विद पावर आ गई है जिम्मेदा देखिए जब भी जनता वोट देती थी तो वो तो यह कह दिती जी हमने तो केजरिवाल को वोट दे दी अब केजरिवाल जाने पावर है कि नहीं है उसके पास जनता को कि विचारों को क्या पता TBR क्या होता है आर्ट ऐसे बहुत सारे काम है जो पिछले कई सालों में अटके पिछले एक साल के अंदर तो आपने देखा कि किस तरह से पिछले साल लास्ट के महीने नवंबर तक आते आते महला क्लिनिक के अंदर लैब टेस्ट बंद हो गए थे दवाईया बंद हो गई थी जल बोर्ड जो है बज हो जाएगा अब जितने जो असेंबली के अंदर हम बजट प्रेजेंट करते हैं और जो जनता की बात रखते हैं वो सारी चीजें अब हम कर पाएंगे जरूर बनाएंगे अब आने वाले टाइम में मीटिंग्स होती रहेंगे वो फैसले कई सारे गलत हैं इन फैक्ट कई सारे तो सुप्रिंग कोड में पेंडिंग एकल एल्डर में का के सारा सुप्रिंग कोड के अंदर ट्यूजडे को डी आर्सी के चेर्में की अपॉइंटमेंट का केस आ रहा है फिलनेंड जो हमारे टीचर्स को नहीं जाने दिया उसका केस सुप्रिंग कोड के अंदर पेंडिंग है जब मैंशन ही किया था हमने ये केसे तीनो तो सुप्रिंग कोड की टिपनी काफी तल्क ही कि ये कैसे अलजी साब रोक सकते हैं एलडर मैं की अपॉइंटमेंट बिलकुल गलत हुई है जो डी आर्सी के चेर्मेंट चार महीने से फाइल एलजी साब के पास पड़ी हुई थी अलजी साब ने अपॉइंटमेंट नहीं होने दी तो हमें सुप्रिंग कोड जाना मैं यही कहना चाहता हूं कि केंद्र सरकार एक तरह से प्रधान मंत्री जी खासतोर एक तरह से पिता समान होते हैं जैसे परिवार में पिता होता है पिता समान होते हैं पिटा की जिम्मेदारी होती है कि सारे बच्चों को अच्छे से उनका पालन पोश्चन करें. अगर दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो वो हमारे भी प्रधान मंतरी हैं, हम भी उननी की तरफ देखते हैं. चाहिए बीजेपी की किसी राजी में सरकार है, किसी मे आम आदमी पार्टी की सरकार है वो सारे के सारे प्रधानमंत्री को एक तरह से पिता समान देखते हैं कि यह कोई मुसीवत आएगी तो हमारी मदद करेंगे लेकिन अगर जैसे यह 23 मई 2015 को आदेश पारित करके दिली सरकार की पावर चीन ली गई आठ साल तक हमें बिना पावर के काम करना पड़ा काम रुक गया किसका फायदा हुआ आज सुप्रीं कोट ने साबित कर दिया कि यह गलत था यह ओडर बिलकुल गैर समविधानिक ओडर था जितनी सक्त लैंग किया तो उसका मतलब तो यही था कि आम आदमी पार्टी की दिली की सरकार को फेल करना उसका मकसद था और तो कोई मकसद नहीं था देश का तो भला नहीं हुआ दिली का तो भला नहीं हुआ केवल और केवल लोगों का नुकसान हुआ यह नहीं करना चाहिए चुनाव में ल जब उनका आशिरवाद लेने जा रहे हैं तो सारी चीज़ों पर आशिरवाद है जी मिलके काम करेंगा जब तक हमारी सरकार है हमें काम करनेड़ा? तो कल तुम जीत लेना, तुम काम कर लेना, टांग तो नहीं अडानी चाहिए। अभी आया नहीं, कानून के अंदर LG साब के पास साथ दिन का टाइन होता है। तो वो भी मैं आज उन से रिक्वेस्ट करूंगा कि साथ दिन में क्लियर करना चालो करें। सर्द महाराश्च का जो फैसला है, उसमें की राजज वाज की भूंगे का को बहुत ही। मैंने उसको पूरा पढ़ानी है, मैं अपना फैसला सुनने के बाद मैं... Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. झाल झाल झाल